सभी मित्रों को KUMAR RAJESH का नमस्कार। दोस्तों, आज हम बात करेंगे रानी रासमणि के बारे में। रानी रासमणि, जिन्हें बंगला भाषी लोग रानी रासमोनी के नाम से अच्छी तरह से जानते हैं। रानी रासमणि ने ही दक्षिणेश्वर काली मंदिर बनवाया था और इसी दक्षिणेश्वर काली मंदिर में RAMKRISHNA PARAMHANS जी ने माता काली के साक्षात्कार किए थे। रानी रासमणि ने अपने विभिन्न जनहितैषी कार्यों के कारण प्रसिद्धि अर्जित की थी। उन्होंने तीर्थयात्रियों की सुविधा के लिए कलकत्ता से पूर्व पश्चिम की ओर स्थित Subarnarekha नदी से जगन्नाथपुरी तक एक सड़क का निर्माण भी करवाया था। जैसा कि मैंने बताया, वे दक्षिणेश्वर काली मंदिर की संस्थापिका भी थीं। इन्होंने कलकत्ता के निवासियों के लिए गंगा स्नान की सुविधा हेतु केंद्रीय और उत्तर Kolkata में हुगली के किनारे Babughat, Ahiritola Ghat और Nimtala Ghat का निर्माण करवाया था। आज भी Kolkata के सबसे प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण घाटों में इनका नाम लिया जाता है। इन्होंने ही Hindu College के निर्माण में वित्तीय सहायता प्रदान की थी, जिसे हम आजकल प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय Kolkata के नाम से जानते हैं। रानी रासमणि ने ही Imperial Library के निर्माण में भी वित्तीय सहायता प्रदान की थी, जिसे हम आजकल भारतीय राष्ट्रीय पुस्तकालय Kolkata के नाम से जानते हैं। रानी रासमणि द्वारा बनवाया गया दक्षिणेश्वर काली मंदिर एक ऐतिहासिक हिंदू मंदिर है। इस मंदिर की मुख्य देवी काली माता है। यहाँ पर काली देवी भवतारिणी के रूप में विराजमान है। यह Kolkata के सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है। रानी रासमणि का जन्म 28 सितंबर 1793 में हुआ था। रानी रासमणि के पिताजी का नाम हरे कृष्णा दास था और इनकी माता का नाम रामप्रिया देवी था। 28 सितंबर 1793 को उत्तर 24 परगना जिले के हाली शहर के कोना ग्राम में इनका जन्म हुआ था। इनका परिवार एक कृषिजीवी परिवार था। जब रासमणि देवी 7 वर्ष की थीं तभी इनकी माता का देहांत हो गया था। इनका विवाह मात्र 11 वर्ष की आयु में Kolkata के जन बाजार के धनी जमींदार Babu Rajchandra दास के साथ करवा दिया गया था। अपने यौवन काल में रानी रासमणि असामान्य सुंदरी हुआ करती थीं। ऐसा लगता था मानो भगवान ने इन्हें अपने हाथों से ही बनाया हो। विवाह के पश्चात इन्होंने 4 पुत्रियों को जन्म दिया, पद्मिनी, कुमारी, करुणामयी और जगदम्बा। इन पर दुख का पहाड़ तब टूट पड़ा जब इनके पति की मृत्यु हो गई। पति की मृत्यु के पश्चात उन्होंने उनकी जमींदारी का सारा भार अपने ऊपर उठा लिया और अत्यंत दक्षता के साथ अपने दायित्वों का परिचालन शुरू कर दिया। व्यक्तिगत तौर पर रानी रासमणि किसी सामान्य धार्मिक बंगाली हिंदू विधवा के समान सामान्य सा साधारण सा जीवन जिया करती थी।
जमींदारी की बागडोर संभालने के बाद उन्होंने सामाजिक एवं लोक कल्याणकारी योजनाओं में कार्य करना शुरू किया। उस समय भारत पर अंग्रेज़ों का शासन था। ब्रिटिश शासन के साथ कई बार रानी रासमणि का टकराव हुआ था। रानी और ब्रिटिश शासन के बीच भिड़ंत के किस्से जनता में काफ़ी लोकप्रिय थे। ब्रिटिश शासन ने गंगा नदी में मछली का शिकार करने वाले मछुआरों पर कर लागू कर दिया था। इस बात से रानी रासमणि बहुत दुखी थी। रानी रासमणि ने अंग्रेज़ों के विरोध में हुगली नदी के एक हिस्से पर अवरोध लगाकर हुगली के महत्वपूर्ण व्यापार मार्ग पर रोक लगा दी थी, जिसके कारण ब्रिटिश सरकार बहुत परेशान हुई और ब्रिटिश सरकार को अपना कर लगाने का फैसला वापस लेना पड़ा था। रानी के पास उस समय गरीब मछुआरों का समर्थन था। अंग्रेज़ों के द्वारा लगाए गए कर के कारण उनका जीवन यापन मुश्किल में पड़ गया था। एक बार अंग्रेज़ सरकार ने उनके घर की दुर्गा पूजा की विसर्जन यात्रा पर रोक के आदेश दे दिए थे। अंग्रेज़ सरकार का कहना था कि इस यात्रा से नगर की शांति भंग होती है, मगर रानी रासमणि ने इस आदेश की अवहेलना की, जिसके जवाब में सरकार ने रानी पर भारी जुर्माना लगाया। मगर जन सामान्य में उनके लिए समर्थन के कारण उठे भयंकर विरोध और हिंसा के कारण अंग्रेज़ सरकार को इस जुर्माने को वापस लेना पड़ा था। रानी रासमणि ने अपने विभिन्न लोक सेवा कार्यों के माध्यम से प्रसिद्धि अर्जित की थी और अपनी जनहितैषी जमींदार की छवि तैयार की थी। उन्होंने तीर्थयात्रियों की सुविधा के लिए कलकत्ता से पश्चिम की ओर स्थित सुवर्ण रेखा नदी से Puri तक एक सड़क का निर्माण करवाया था। एक रात रानी रासमणि को स्वप्न में काली देवी ने भवतारिणी के रूप में दर्शन दिया। स्वप्न में रानी रासमणि ने माता भवतारिणी से काफ़ी बातें की थी। इसके बाद उन्होंने उत्तर Kolkata में हुगली नदी यानी गंगा नदी के किनारे भवतारिणी के भव्य मंदिर का निर्माण करवाया था, जिसे आज हम दक्षिणेश्वर काली मंदिर के नाम से जानते हैं। मंदिर का निर्माण तो हो गया था, लेकिन कोई भी ब्राह्मण दक्षिणेश्वर मंदिर में पुरोहित बनने के लिए तैयार नहीं होता था। इसका कारण था हमारे समाज की कुरीतियाँ, क्योंकि रानी रासमणि का जन्म शूद्र जाति के परिवार में हुआ था, इसलिए उनके बनवाए हुए मंदिर में कोई भी ब्राह्मण पुरोहित बनने के लिए तैयार नहीं होता था। लेकिन रानी रासमणि ने बिल्कुल भी हार नहीं मानी। उन्होंने राम कुमार चट्टोपाध्याय को इस मंदिर के प्रधान पुरोहित के रूप में नियुक्त किया। राम कुमार चट्टोपाध्याय RAMKRISHNA PARAMHANS के बड़े भाई थे। उस समय RAMKRISHNA PARAMHANS को गदाधर के नाम से जाना जाता था। राम कुमार चट्टोपाध्याय को सन 1855 में मुख्य पुजारी के रूप में नियुक्त किया गया था, लेकिन 1856 में राम कुमार चट्टोपाध्याय की मृत्यु के बाद गदाधर चट्टोपाध्याय को काली मंदिर में पुरोहित के तौर पर नियुक्त किया गया। यहीं RAMKRISHNA PARAMHANS को काली माता की मूर्ति अपनी माता के रूप में दिखाई देती थी और माता काली प्रकट होकर RAMKRISHNA PARAMHANS के हाथों से ही भोजन किया करती थी।
दक्षिणेश्वर मंदिर का निर्माण सन अठारह में ही प्रारंभ कर दिया गया था। अठारह सौ चौवन में मंदिर का निर्माण पूरा हो गया और 1855 में RAMKRISHNA PARAMHANS के बड़े भाई रामकुमार चट्टोपाध्याय मंदिर के मुख्य पुजारी के रूप में नियुक्त किए गए। उस समय RAMKRISHNA PARAMHANS अपने भाई की सहायता करने के लिए देवी की प्रतिमा को सजाने का कार्य करते थे, लेकिन अपने भाई की मृत्यु के बाद उन्हें ही पुरोहित के तौर पर नियुक्त किया गया। गदाधर चट्टोपाध्याय इस मंदिर में रहते हुए स्वामी RAMKRISHNA PARAMHANS के रूप में एक विख्यात दार्शनिक, योग साधक और धर्मगुरु के रूप में उभरे। इस तरह से रानी रासमणि RAMKRISHNA PARAMHANS की पितृपोषक भी बनी। स्वामी RAMKRISHNA PARAMHANS रानी रासमणि को देवी दुर्गा की अष्टनायिकाओं में से एक माना करते थे। अत्यंत धार्मिक और समाज सेवी प्रवृत्ति की होने के बावजूद भी समाज के कुछ विशेष वर्गों द्वारा शूद्र जाति के परिवार में जन्मे होने के कारण उनके साथ भेदभाव का व्यवहार किया जाता था। RAMKRISHNA PARAMHANS ने अपने लेखों में उस घटना का भी उल्लेख किया था, जब रानी रासमणि के शूद्र जाति में जन्मे होने के कारण कोई भी ब्राह्मण दक्षिणेश्वर मंदिर में पुरोहित बनने के लिए तैयार नहीं होता था। 19 फरवरी 1861 को रानी रासमणि ने प्राण त्याग दिए और यह पवित्र आत्मा माता भवतारिणी में विलीन हो गई। इनका बनवाया हुआ दक्षिणेश्वर काली मंदिर प्रख्यात दार्शनिक एवं धर्मगुरु स्वामी RAMKRISHNA PARAMHANS की कर्मभूमि रही है, जो कि बंगाली अथवा हिंदू नवजागरण के प्रमुख सूत्रधारों में से एक दार्शनिक, धर्मगुरु तथा रामकृष्ण मिशन के संस्थापक स्वामी विवेकानंद के गुरु थे। कई मायनों में इस मंदिर की प्रतिष्ठा और ख्याति का प्रमुख कारण है RAMKRISHNA PARAMHANS का इस मंदिर से जुड़ाव। मंदिर के मुख्य प्रांगण के उत्तरी पश्चिमी कोने में RAMKRISHNA PARAMHANS का कक्ष आज भी उनकी ऐतिहासिक स्मृति के रूप में संरक्षित करके रखा गया है, जिसमें श्रद्धालु और अन्य आगंतुक प्रवेश कर सकते हैं। सन उन्नीस सौ तिरानवे में भारतीय डाक विभाग ने रानी रासमणि की सालगिरह के उपलक्ष्य में एक विशेष डाक टिकट जारी किया था। दक्षिणेश्वर मंदिर के निकट स्थित फेरी घाट का नाम भी रानी रासमणि घाट है। रानी रासमणि को रानी माँ के नाम से संबोधित किया जाता रहा है। रानी रासमणि बंगाल में नवजागरण काल की एक व्यक्तित्व थी। वे एक सामाजिक कार्यकर्ता एवं Kolkata के जन बाजार की जनहितैषी जमींदार के रूप में प्रसिद्ध थीं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि रानी माँ दक्षिणेश्वर काली मंदिर की संस्थापिका थीं। स्वामी RAMKRISHNA PARAMHANS की मुख्य पृष्ठपोषिका भी रानी रासमणि ही थी। रानी रासमणि को अक्सर लोक संस्कृति में सम्मानजनक तौर से लोक माता कहकर पुकारा जाता है। पति की मृत्यु के पश्चात इन्होंने जमींदारी का सारा भार अपने ऊपर उठा लिया था और अत्यंत दक्षता के साथ अपने दायित्वों का निर्वाह किया और समाज के लिए भी अपनी आखिरी सांस तक कार्य करती रहीं।
तो दोस्तों, रानी रासमणि से संबंधित यह जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। इसी के साथ अपने मित्र KUMAR RAJESH को विदा दीजिए। नमस्कार, सदा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें। मुझे आशा है कि आपका प्यार और स्नेह इसी तरह आगे मुझे मिलता रहेगा।